अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं LENSE MAKER FORMULA। आप लोगों ने कहा था इसलिए मैंने आपके लिए बनाया है LENSE MAKER FORMULA, ठीक है। तो अब ये LENSE MAKER FORMULA जो है किस तरीके से डिराइव होगा, तो लेट we start. सबसे पहले एक हमने क्या लिया, लेंस लिया, ठीक है। ये इस तरीके का आपका लेंस है। ये क्या होती है आपकी प्रिंसिपल एक्सिस होती है, आप लोगों ने पढ़ाई है, मैंने पढ़ाया आपको। यहाँ पर हमने क्या रखा, एक ऑब्जेक्ट रखा ऊपर, ठीक है। इधर से हमने क्या करा, एक लाइट ऑफ इंसिडेंट करी। जैसी लाइट ऑफ इंसिडेंट आपकी यहाँ से हो रही है तो आप क्या देखेंगे कि ये क्या करेगा, अपना जो इमेज फॉर्म करेगा प्रिंसिपल एक्सिस के साथ आई यहाँ करेगा। इफ अगर लेंस आपका ये पूरा लेंस है इस तरीके का स्फेरिकल, तो यहाँ से आने वाली लाइट क्या करेगी, आपकी रिफ्लेक्ट होगी और इमेज कहाँ बनेगी, कहीं यहाँ पर जाके आपकी image that is I dash बन जाएगी, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ से लेके अगर मैं इसकी ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस की बात करूँ, ओ से लेके आपके फोकल लेंथ तक ये क्या हो गई, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यू। यहाँ से यहाँ तक क्या हो गई, ये आपकी वी ओरिजिनल डिस्टेंस हो गई। और एक अदर डिस्टेंस I dash तक की दी हमने क्या कह दिया, इसे वी डैश मान लिया, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूँ कि जो आपकी लाइट है वो कहाँ से कहाँ तक मूव कर रही है, रेयर टू डेंसर, तो सबसे पहला केस लाइट आपकी light move, light move rare to denser. मैंने लाइट को क्या करा, रेयर टू डेंसर मूव कराया। तो हमने क्या किया, आपका लाइट का जो रेयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू माना, और आपका रे और डेंसर का क्या है, हमने बोला म्यू वन है। तो ये हो गया आपका वी वन पहले अपनी ऑब्जेक्ट का बना, that is mu one upon क्या हो जाएगा U is equals to mu two minus mu one upon R. ये फॉर्मूला तो आपको पढ़ाया था मैंने, तो वहाँ से आपने क्या करा, इसको लिख लिया। इसके बाद अगर हम कहें कि लाइट अगर आपकी क्या कर रही है, डेंसर टू रेयर जा रही है, डेंसर टू रेयर, तो इस केस में क्या होगा, ये वैल्यूज चेंज हो जाएंगी। यहाँ क्या हो जाएगा, म्यू वन अपॉन क्या हो जाएगा, V minus mu two upon U is equals to mu one minus mu two upon क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, ठीक है। अब ये इमेज कहाँ मिली थी, I dash पे मिलनी थी, मिलनी कहाँ थी आपको, आई पर, मिल कहाँ गई है, I dash पर मिल रही है। तो अब ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा आपका, शुड बी चेंज। तो इन दिस जब फॉर्मूला चेंज होगा तो हम क्या लिखेंगे, म्यू टू अपॉन, पहले वाले के लिखेंगे जब इमेज कहाँ बन रही है, फॉर I dash पर मिल रही है, तो ये आएगा V dash minus mu one U is equal to mu two minus mu one upon R one हो जाएगा, ठीक है। इसको हमने कह दिया, ये हो गई इक्वेशन फर्स्ट हो गई। अगर इसको हम कहते हैं फॉर अगर इमेज किस पे बन रही है आपकी, इसी पर I dash पर, तब क्या हो जाएगा mu one upon V rare to denser वाला केस, यहाँ से लिखेंगे म्यू टू अपॉन ये हो जाएगा V dash is equals to हो गया mu one minus mu two upon R two, that is equation number two हो गया। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया, क्लियर है सारा की सारा। अब मैं क्या करूँ, इनमें से मुझे ये म्यू डैश अपॉन क्या है वी को डैश को गायब करना है, तो इक्वेशन वन को और क्या करेंगे टू को आप क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। जैसे ही आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ से क्या बचेगा, mu one V minus mu one U is equal to mu two minus mu one bracket में, और यहाँ बचेगा that is R one Minus one upon R two बचा। क्लियर है यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर है सब चीज़? बिल्कुल। इसलिए अब यहाँ पे आप लोग क्या लिखेंगे, म्यू वन को कॉमन लेने ब्रैकेट में रख देंगे one upon V minus one upon U is equal to mu two minus mu one bracket में, और यहाँ से आप देखेंगे ये आ जाएगा one upon R one minus one upon R two. अच्छा, ये क्या होता है? थिन लेंस फॉर्मूला होता है। ये क्या होता है आपका? Thin lens formula, thin lens formula होता है, जिसकी वैल्यू क्या होती है? वन अपॉन एफ के बराबर होती है। तो यहाँ से आप क्या रख देंगे, इसको वन अपॉन एफ के बराबर रख देंगे, तो ये हो जाएगा one upon F is equal to, ये म्यू चला जाएगा यहाँ नीचे, तो यहाँ से लिख देंगे mu two minus mu one upon mu one bracket में one upon R one minus one upon R two. ठीक है, तो यहाँ से हमारा जो LENSE MAKER FORMULA निकल आएगा दैट इज, इसको क्या लिख देंगे, इसे डिवाइड कर दो तो mu two upon mu one बचेगा, तो यहाँ लिख दिया mu two upon mu one minus one into one upon R one minus one upon R two. या फिर इसको आप इसको क्या लिख सकते हैं, one upon F is equals to mu one से लेके टू तक का माइनस वन ब्रैकेट में आ जाएगा one minus R one minus one upon R two. तो ये क्या आ गया आपका लेंस फॉर्मूला आ गया। गॉट इट। तो ये आपका पूरा लेंस फॉर्मूला है जो आप एग्जाम्स में क्या कर सकते हैं, पुट करते सकते हैं और डायरेक्टली अपना जो क्वेश्चन है वो इसकी हेल्प से बना सकते हैं। यहाँ से आपका थिन लेंस फॉर्मूला भी मैंने आपको बता दिया, one upon F is equals to one upon V minus one upon U होता है। तो यहाँ पे हमने इसको पुट कर दिया थिन लेंस फॉर्मूला। ये क्या है आपका थिन लेंस फॉर्मूला। ठीक है, तो आई होप सो जिन भी बच्चों को ये डाउट था तो वो यहाँ से इस डेरिवेशन को पूरा कंप्लीट कर सकते हैं। आपके CBSE में आए वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं। IIT JEE में क्वेश्चंस जो आएंगे वो इस फॉर्मूले से आएंगे, तो आप डायरेक्टली इस फॉर्मूले का यूज़ करके निकाल सकते हैं। ओके डन। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Bye, take care, have a nice day, thank you.